C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है ये श्रिंखला अक्षर की कहानी आज का अक्षर है धा तो आईए सुनते हैं ये कारिकरम धा से धम धम धोल नमस्ते बच्चो कहानी सुनाने से पहले मेरे एक सवाल का जवाब तो दे दो बच्चो ये बताओ कि शादी में क्या बचता है बाजा खाना खाते हैं दोल तो बच्चो एक जंगल में भालू मल का खूब बड़ा सा धाबा था धा से धाबा धाबा में क्या होता है बता हो धाबे में खाना मिलता है ना वहां पर पता हो क्या करता था वो धम-धम धोल बजा बजा के दाल चावल पराठे पूरी बेशता था जब धम-धम धोल की आवाज होती थी ना तो दूर-दूर से पशुबक्षी आते थे खाना खाने के लिए हां तो ये बताओ कि भालुमल क्या बेशता था धावे पर पूरी, गोबी की सबजी, पनीर की सबजी, बैंगन, भिंडी, वाह, पालच, चौमिन, नान, इसी बात पर हो जाए जोरदार ताली पता है बच्चो दूर-दूर से लोग भालुमल के धावे पर खाना खाने आते थे क्योंकि वो सारा खाना धक्कर रखता था सबी बरतनों पर ढक्कर रखता था, खाना बहुत ही साफ सुतरा होता था उसका पाने में ढक्कर ढक्कर रखता था, बिल्कु सही कहा तुमने, शाब़ाश, धासे ढक्कर, भासे ढकन, धासे ढाबा टीक है, उस जंगल में एक गेंडा भी था गेंडा, हां, मोटा गेंडा, बहुत ज़ादा मोटा, करोन मोटा था, जो गेंडा था न, वो काम धान तो कुछ करता नहीं था पर भालूमल के धाबे के खाने को देखकर उसके मूह में भी पानी आ जाता इतना बढ़िया खाना बनाया है भालू मले मेरे मुँ में तो पानी आ गया खाना कब आएगा मूली का पराठा भैंगन की सब्जी वटर पनी हालू आपडी हाँ तो बच्चो उसने यानी गैंडे ने एक तरकीब सोची उसने पता है क्या किया उसने बड़ा सा चोगा पहन लिया चोगा जानते हो ना क्या होता है चोगा जो होता है एक बहुत बड़ा सा लंबा चोड़ा जैसे कुर्टा होता है ना ऐसे और लंबा जो नीचे तक होता है पहलो तक रेंगोट जैसा बिल्कुल सही कहा लवीश ने रेंगोट जैसा बजो उसके लिए जोरदार तालिया गैंडे ने जोगा पहन लिया और पता उसने दाड़ी भी लगा लिए नकली दाड़ी और ऐसा ढोंग किया जैसे कि वो एक जादूगर हो और पता क्या बोला पूरी दुनिया मेरी मुठी में है मैं जो चाहू सो कर दू जा दूसे पत्थर को पहाल बना दू और पहाल को मामूली सा पत्थर और कोई भी मेरा कुछ नहीं बिगाड सकता तो बच्चो ढोंगी गेंडा भालू मल के ढावे पर गया लेकिन वो साथ ही एक ढेला जमीन से उठा कर ले गया था जासे ढेला जासे ढेला शावाश तो बच्चो उस ढोंगी गेंडे ने वो ढेला भालू मल को दे कर कहा बच्चा बम बम बोल बम बम बोल ये ले जादू का ढेला ले इसे अपनी चट पर ले जाओ चट पर ढ़लान यानि ढाल देखकर वहां से ढेला नीचे ढुलकाओ और ये जादू का ढेला है बच्चा अगर तुम ये ढेला अपनी चट से ढुलकाओगे तो तुम्हारे ढाबे में पैसो का ढेल लग जाएगा पैसे कमाऊगे आप मीर हो जाओगे वह करोड़ पती हो जाएगा अले वहां आपके दो धाबे हो जाएगे में जाएंगे एक से दोजाएंगे क्या बात है तो तो भच्चो ढלה से ढोंगी देला ढला तो बच्चो बिल्कुल सही का तुम ने पता बच्चो उस धूर्ट गैंडे ने उस भालुमल को क्या का पम पम फू ये लो जादू का ढेला और मुझे दे दो डाइमन खाने का ठेला आने के लिए छूट बोला बिल्कुल सही का निशानत ने ये लो जादू का ढेला और मुझे दे दो डाइवन काना जल्दी से केंडा पूरा है दोके बाश केंडा दोका देता है न दोके बाश हो जाला कर मालच पाखंडी है जोड Hmm. बोलते उसका पाप चड़ता है छूट बोले कव्वा काटे जूट बोले कवा काटे जो दूसरों के जाल इचाद है वो खुड़ी इसमें गिर जाद है अरे वाँ क्या वाँ मैं पीजिस वाली चॉकलर खरीट के खाटा हूँ हमें पैसे दे के खाना खरीटने चाहिए समझ गया समझ गया अरे तुम सब पैसे दे कर चीज़े खरीटते हो हा न हमें जूट नहीं बोला चाहिए बच्चो भालूमल तो समझदार था वो ऐसी बातों में नहीं आता था और तभी पता क्या हुआ तभी जरा सी हवा चली तो ढोंगी गेने का चोगा जो धीला धाला सा था न वो जरा उड़ा उड़िया और उसकी नकली दाली भी किसक कर नीचे आ गई यहीं उखल गई अब तो उसकी पॉल खुलने वाली है भाया धा से धीला धाला धा से धीला धाला धा से धीला और धा से धाला तो बच्चो हावा चलने से उस धोंगी गेंडे का चोगा जो धीला धाला सा था वो उड़ा और उसकी नकली दाड़ी भी किसक गई तो समने देख लिया और बोले अरे ये तो गेंडा है धोके वास धूर्थ कप्टी ये जूटा है इससे बात मत करो ये तो कप्टी है ये सब जोटा है अब बच्चो गेंडे को बड़ी शर्म आई वो बोला अरे मैं तो मजाक कर रहा था भाई भालू भाई मुझे धाईमन खाना नहीं चाहिए मुझे तो बस जरा सी भूख है तब भालू मन ने कहा देखो गेंडे भाई मैंने कितनी बार कहा है अगर मेहनत करके पैसे कमाओगे तो तुम्हारी हर इच्चा पूरी होगी पर तुम तो ढीट की तरह सुनते ही नहीं हूँ सबसे खाना मांगते हैं यू ढकोसले से और ढोंग करने से इच्चा पूरी नहीं होगी ये लो खाना लेकिन वादा करो कि आपसे तुम मेहनत करके काम करके जिवन चलाओगे अपना समझे तुम अब ढोंग नहीं करोगे और ढाय मन खाना भी नहीं मांगोगे समझे हाँ जी भालु मल भाई मैं समझ गया बिलकुल बिलकुल अब मैं आगे से महनत करूंगा बिना महनत किये खाना नहीं खाऊंगा मुझे माप कर दो भालु मल भाई दा से धाई धा से धोंग धा से धकोसला धा से धीट शावाश अब तो बच्चो गैंडे को बात समझ में आ गई वो सचमुश महनती बन गया और अब गैंडा सब के साथ नाशने लगा गाने लगा जब भालु मलने बजाया धम धम धो धो भालु मल का जंगल में था खूब बड़ा सा धाबा धम धम धोल बजा के बेचे सबजी दाल पराठा धासे होता धम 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 धोल धासे धोल धासे धाबा साफ सुथरे धंग से रखता सारा खाना धकर पानी भी गंदा ना होता धकता धकन धकर धासे होता धंग धासे धकता धकता धकर धासे धकता धकन धककर धासे होता धंग धासे धकता धकता धकन धककर दूर दूर से पशुपक्षी आते सुन धम धम धोल धोंग बना कर गेंट आया बोला बम बम बोल भुम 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 जालू को गैंडा चले एक चाल धाबे की छत से धुलकाओ देखे छत पे ढाल धासे धेला धासे धाबा धुलकाओ धासे ढाल धासे धेला धासे धाबा धुलकाओ धासे ढाल ये जादू का धेला है पैसे की लगाता धेरी बस धाई मन खाना दे दो ये है सेवा मेरी मुट धेला धासे ड़ाई धासे होता है धेरी धासे लेला धासे धाई धासे होता है धेरी चली हमा को उड़ा जरा सा चोगा धीला धाला जखा हुआ था धोंगी गैंजा धोखा देने बाला धासे होता है धोंगी धका और धीला धाला भालू कहता सुनलो मैं कहता धेंदोरा पीट धुल मुल लहकर जीना छोड़ो तुम बनो मत धीट धासे होता है धिन धोरा धासे धुल मुल धासे धीट होता है धिन धोरा धासे धुल मुल धासे धीट नहीं है जादू ये दोका है धोंग न करना धोंगी नहीं धकोसले से महनत से इच्छा पूरी होगी धासे होता है धकोसला धासे धोंग और धोंगी अपको गैंदा भी महनत के बोल रहा था बोल सबी नाचने लगे बजाए भालू धम धम धोल धासे धम धम धोल धासे धम धम धोल अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम भाषा परामर्ष डॉक्टर नीलकंट कुमार भाषा शिक्षा विभाग N.C.E.R.T कलाकार प्रमीन शर्मा बाल कलाकार लवीश नमन निशांत चारू नीरू मौलिक हिर्दय और सोफिया संगीतकार, हर्भजन सिंग, गायन सुर, मन्जीत सिंग, रक्षित, आभा, मेघा, खुश्बू, मम्ता और आरुशी दोन्यांकन, बठिल्यांग लिंग्डो, आलेक, गीत, निर्मान, निर्देशन, वध्वनी संपादन, वंदना अरिमर्दन, तथा प्रस्तुती, C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली, भारत